वीडियो के एंड पार्ट में मैंने एक छोटा सा मोन्टाज एडिट करके दिखाया है, तो वो जरूर देख लेना। ये वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा एक Fast, इजी और Smart Video Editor के बारे में, जो कि किसी भी Low End PC पे चल जाएगा। आपको किसी भी कैटेगरी की वीडियोस क्यों ना बनानी हो, आप इस वीडियो एडिटर को यूज करके बहुत ही आसानी से बना पाओगे। कोई भी मतलब ऐसा एडिटिंग वेडिटिंग सीखने की मेहनत आपको नहीं करनी पड़ेगी, बहुत आसानी से आप बना लोगे। मैं बात कर रहा हूँ iMyFone के Filme video editor का। अब यही वीडियो एडिटर मैं आप लोगों को क्यों बता रहा हूँ, इसके बहुत सारे रीजन है। सबसे पहला रीजन तो ये है कि ये बहुत ईजी टू यूज सॉफ्टवेयर है। दूसरा, इसका जो इंटरफेस है वो बहुत सिंपल है। एक छोटा सा बच्चा भी अगर इसको ओपन करके वीडियो एडिट करना चाहेगा तो वो भी वीडियो एडिट कर सकता है और एक बढ़िया सी वीडियो निकाल सकता है। तीसरा, ये जो video editingsoftware है इसमें बहुत सारे इफेक्ट्स और बहुत यूनिक फीचर्स जो है वो ऑलरेडी लोडेड हैं। ऐसे इफेक्ट्स है जो कि आप सिंगल क्लिक पे अपने वीडियोस में अप्लाई कर पाओगे और उसमें आपको कोई मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक और बहुत बड़ा रीजन है जो कि मैं आपको इस वीडियो के एंड में बताऊंगा, तो वीडियो को देखते रहो। और यहाँ पे मैं iMyFone technology को thank you भी बोलना चाहूंगा इस वीडियो को स्पॉन्सर करने के लिए और मुझे एक मौका देने के लिए, एक अपॉर्चुनिटी देने के लिए कि मैं इस सॉफ्टवेयर को ट्राई करूं और आप लोगों के लिए एक रिव्यू वीडियो बना पाऊं। तो चलो इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं। इस वीडियो में मैं आप लोगों को इस सॉफ्टवेयर के फीचर्स भी बताऊंगा, एक बेसिक एडिटिंग ट्यूटोरियल भी दूंगा और एक छोटी सी वीडियो एडिट करके भी दिखाऊंगा। तो चलो यार वीडियो को सीधे शुरू करते हैं। तो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने अपने पीसी पे इस सॉफ्टवेयर को ओपन कर लिया है जो अपना Filme video editor है। जब आप लोग इसको ओपन करोगे तो आपको बिल्कुल ऐसा बेसिक सा इंटरफेस दिखाई देगा, एकदम सिंपल सा, समझने में बिल्कुल कठिन नहीं है, मैं आपको बता भी देता हूँ। और डाउनलोड कैसे करना है इस सॉफ्टवेयर को, तो आपको ये इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऊपर ही लिंक मिल जाएगी, वहां पे आप क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो इस सॉफ्टवेयर को। तो ये जो है हमारा प्रीव्यू है, यहाँ पे आपको अपनी एडिट कर, जो भी आप वीडियो एडिट कर रहे होगे उसका प्रीव्यू दिखेगा। यहाँ पे अपनी सारी मीडिया को इंपोर्ट कर सकते हो, जो भी आप video editing के लिए यूज करने वाले हो, जो भी वीडियोस को, फोटोज को या फिर ऑडियो को, म्यूजिक वगैरह जो भी है वो यहाँ पे आप इंपोर्ट कर सकते हो। ये आपकी टाइमलाइन है, यहाँ पे आप लोग एडिटिंग करोगे, ठीक है। और यहाँ पे अगर मैं ऊपर आपको सारे इसके फीचर्स दिखा दूं, पहले एकदम ओवरव्यू दे देता हूँ। तो यहाँ पे फिल्टर्स आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको बहुत सारे फिल्टर मिल जाएंगे आपके वीडियो पे अप्लाई करने के लिए। आप अपना मतलब थोड़ा कुछ भी फिल्टर देना चाहते हो, अपने वीडियो को थोड़ा अलग दिखाना चाहते हो तो ये फिल्टर्स यूज कर सकते हो। सारे फ्री है, कोई दिक्कत नहीं है, आप डबल क्लिक करो यूज हो जाएगा। और यहाँ पे इफेक्ट्स पे आओगे तो यहाँ पे बहुत सारे इफेक्ट्स भी मिल जाएंगे आप लोगों को। तो ऐसा यहाँ पे ग्लिच वाला इफेक्ट अगर आपको अप्लाई करना है, ये इफेक्ट अप्लाई करना है, वाटर वाला इफेक्ट अप्लाई करना है, तो ऐसे सारे इफेक्ट्स जो है वो आप लोग अपने वीडियो पे अप्लाई कर सकते हो, बस डबल क्लिक करके सिंपल। आपको मैं वीडियो में आगे आगे बताऊंगा कैसे करना है वो सारी चीजों को यूज। एलिमेंट्स पे आओगे तो यहाँ पे बहुत सारी चीजें जो है इंटरेस्टिंग सी आपको दिखाई देगी। यहाँ पे हॉलीडेज, मूवी, ये सारी चीजों को आप लोग यूज कर सकते हैं अपने वीडियो में। और ये देखो, ये जो काउंटडाउन चल रहा है यहाँ पे, ये सारी चीजें बहुत इंटरेस्टिंग है। ये सारी चीजों को आप लोग अपने वीडियोस के लिए यूज कर सकते हो। यहाँ पे मैं ईयरफोन लगा लूँ ताकि मैं भी सुन पाऊँ क्या चल रहा है <laughs> वीडियो एडिटर में। तो यहाँ पे मैंने ईयरफोन लगा लिया। और यहाँ पे और नीचे देखोगे इमोजीज आपको यूज करना है अपने वीडियोस को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए, आप इमोजीज वगैरह भी यूज कर सकते हैं। सारी एनिमेटेड है एक्चुअली, ऐसा नहीं कि वो एकदम ऐसा स्टिकर जैसा बस चिपका दिया। तो एनिमेटेड है ये सारे। ये जो फन वाला टैब है ना, यहाँ पे बहुत प्यारे प्यारे इफेक्ट्स है। तो जैसे आप लोग मोन्टाज वगैरह अगर बनाते हो किसी गेम वगैरह का, तो वहाँ पे ये इफेक्ट्स को आप बहुत अच्छे से यूज कर सकते हो। मैं आपको ये सारे इफेक्ट यूज करके भी दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे आपको मैं दिखाऊं अगर ये इफेक्ट्स को, तो यहाँ पे डबल क्लिक करते हैं, ये इफेक्ट, ये इफेक्ट, ये इफेक्ट, ये इफेक्ट, ये सारे इफेक्ट्स को जब हम लोग यूज करेंगे ना वीडियोस में तो बहुत प्यारा दिखता है, जो भी वीडियोस आप बना रहे हो। मैं आपको दिखाऊंगा आगे आगे, ठीक है। तो ये पहले तो मैं ओवरव्यू दे रहा हूँ। तो ये सारे इफेक्ट्स है बहुत सारे, आप लोग जब देखोगे तो आपको बहुत सारे दिखेंगे। वीडियो का ट्रांजिशन यहाँ पे बहुत सारे आपको मिल जाते हैं, बने बनाए ट्रांजिशन, कोई मेहनत करने की जरूरत नहीं है। तो जब भी आप लोग वीडियो को स्प्लिट करते हो और वहाँ पे एक कट से दूसरे कट पे जाना है, तो वहाँ पे अगर आप एक ट्रांजिशन देते हो तो काफ़ी स्मूथ लगती है वीडियो। तो यहाँ पे बहुत सारे ट्रांजिशन आपको मिल जाएंगे। टेक्स्ट वगैरह ऐड करना चाहते हो आप लोग अपने वीडियो में तो वो यहाँ से ऐड कर सकते हो, बिल्कुल एनिमेटेड टेक्स्ट और कलरफुल टेक्स्ट। और यहाँ पे ऑडियो, यहाँ पे ऑलरेडी आपको बहुत सारी म्यूजिक्स वगैरह मिल जाएंगी जो आप अपने वीडियो में यूज़ कर सकते हो। बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड करना है या फिर कैसी भी म्यूजिक ऐड करना है तो वो यहाँ से ले सकते हो। और यहाँ पे सबसे प्यारी चीज़, आप यहाँ पे साउंड इफेक्ट्स आपको इस वीडियो एडिटर में इनबिल्ट मिल जाते हैं। नहीं तो आपको क्या करना पड़ता है ना, जब भी आप कोई वीडियो बनाते हो और आपको कोई साउंड इफेक्ट वगैरह चाहिए रहता है तो आप लोगों को सर्च करना पड़ता है गूगल पे, डाउनलोड करना पड़ता है उसको, फिर उसको वीडियो एडिटर में डाल के फिर आप अपने वीडियोस में ऐड कर सकते हो। बट यहाँ पे ऑलरेडी बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स ऑलरेडी अवेलेबल है। जैसे यहाँ पे गेम में आते हैं हम लोग, तो यहाँ पे गेम ओवर वाला यहाँ पे साउंड इफेक्ट मिल जाएगा, जंप वाला, जंप वाला मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें, मतलब ये सारे साउंड इफेक्ट्स बहुत सारे जो अ, हमारे कंटेंट क्रिएटर वो यूज़ करते हैं अपने वीडियोस को इंटरेस्टिंग बनाने के, तो वो ये, वो यहाँ पे आपको ऑलरेडी अवेलेबल मिल जाएगा इस वीडियो एडिटर में ही। अभी जो लास्ट वाला ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है Fast वीडियो वाला, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग ऑप्शन है, ये मैं आपको दिखाना चाहूंगा। जैसे आप लोगों को एकदम जल्दी से वीडियो बनाना ना कोई, मतलब एकदम ही आपके पास बस दो ही मिनट है, आपको एक वीडियो तैयार करनी है किसी के लिए स्पेशल, तो आप यहाँ पे बना सकते हो। यहाँ पे बहुत सारे आपको टेम्पलेट्स मिल जाएंगे वीडियो बनाने के लिए। अभी जैसे कि मैं आपको एक टेम्पलेट यूज करके दिखाता हूँ यहाँ पे फटाक से। तो यहाँ पे पार्टी वाला ये टेम्पलेट उठा लेते हैं हम लोग, सिलेक्ट करते हैं। सिलेक्ट करोगे आप कोई भी टेम्पलेट, यहाँ पे आपको इंपोर्ट करने का ऑप्शन मिलेगा अपनी फाइल्स। तो यहाँ पे वीडियो या फिर इमेजेस कुछ भी ऐड कर सकते हो। आपको इमेजेस ऐड करना है आप इमेजेस ऐड कर लो, वीडियोस ऐड करना है वीडियोस ऐड कर लो, मिक्स इमेजेस और वीडियो ऐड करना है तो वो भी कर सकते हो, मतलब एक इमेज एक वीडियो ऐसा कुछ ऐड करना है तो। तो यहाँ पे मैं क्लिक करके ऐड करके दिखा देता हूँ। समझ लो मैं अपनी ये चार फोटोज ऐड कर लेता हूँ यहाँ पे, रुक जाओ यार, ये ऐसी चार फोटोज ऐड कर लेता हूँ यहाँ पे, ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने चार फोटोज ऐड कर दी अपनी, और यहाँ पे मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ, वीडियो बन के तैयार। देखा आपने, मतलब बस मैंने फोटोज ऐड किया, नेक्स्ट पे क्लिक किया, एक वीडियो बनके तैयार हो गई। तो किसी के बर्थडे वर्थडे के लिए अगर आपको बनाना है, जैसे बर्थडे विश वगैरह के लिए व्हाट्सएप स्टेटस वेटस रखना होता है, तो यहाँ पे आप बहुत इजीली बना सकते हो। एक ही क्लिक किया, बस मैंने नेक्स्ट पे क्लिक किया, आप बना सकते हो। यहाँ पे आपको बर्थडे वगैरह का भी मिल जाएगा, क्या कहते हैं ये टेम्पलेट, क्लिक करोगे बस ये लो हैप्पी बर्थडे वाला भी टेम्पलेट बन गया, वीडियो बन के तैयार सिंगल क्लिक पे, ठीक है। तो ये रही हमारा यहाँ पे टेम्पलेट वाला जो इसका फीचर है, बहुत इंटरेस्टिंग, आप लोग यूज कर सकते हो। ये Fast वीडियो वाला, जब आपके पास बिल्कुल टाइम नहीं है, रात के एक ऑलरेडी बज चुके हैं और आपने अपने स्पेशल लव्ड वन को विश भी नहीं किया है, Fast वीडियो पे क्लिक करो, फटाक से चार पांच इमेजेस ऐड करो, वीडियो बन के तैयार, ठीक है। तो ये हो गया यहाँ पे हमारे जो ऊपर वाले फीचर्स है। अब यहाँ पे एक और बहुत इंटरेस्टिंग फीचर है, बहुत यूनिक फीचर है इस वीडियो एडिटर में, जो बाकी किसी वीडियो एडिटर में आपको देखने नहीं मिलता है, वो है, आपको दिखाता हूँ। एक वीडियो मैं ऐड करता हूँ यहाँ पे। पहले तो यहाँ पे मैं जाता हूँ डॉक्यूमेंट्स में और यहाँ पे मैंने एक फोल्डर बना के रखा है वीडियो बनाने का सामान, देख रहे हो वीडियो यहाँ पे मैंने सारा जो भी इस वीडियो में मैं यूज करने वाला हूँ वो सारी चीज़ों को यहाँ पे मैंने रखा है। तो समझ लो ये वीडियो को उठा लेता हूँ मैं, एक ओपन करता हूँ, ठीक है। तो ये नॉर्मल सी वीडियो है, यहाँ पे लास्ट में एक्स्ट्रा पार्ट है तो इस पार्ट को हम लोग डिलीट कर सकते हैं। यहाँ पे टाइमलाइन पे इसको क्लिक करो, यहाँ पे कैंची पे क्लिक करो, ये स्प्लिट हो जाएगा। यहाँ से लास्ट वाले पार्ट को क्लिक करके डिलीट बटन दबा दो, डिलीट हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो मैं इंटरेस्टिंग फीचर बता रहा था वो ये है। अब ये कट करना तो किसी भी वीडियो एडिटर में रहता है, ये इंटरेस्टिंग फीचर नहीं है। इंटरेस्टिंग फीचर है कि आप अपने वॉइस को चेंज कर सकते हैं यहाँ पे वीडियो एडिटर में ही। मतलब वीडियो को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए क्या होता है ना, आप वॉइस वगैरह चेंज करोगे तो वीडियो और थोड़ी फनी और इंटरेस्टिंग बन सकती है। तो यहाँ पे बस आपको सिंपली डबल क्लिक करना है और यहाँ पे ऊपर जो है ये ऑडियो वाला जो सिंबल है यहाँ पे क्लिक करना है आपको। यहाँ पे बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स आपको इस video editing software में इनबिल्ड मिल जाएंगे। तो यहाँ पे इस वीडियो को हम लोग स्टार्टिंग से शुरू करते हैं, यहाँ पे लेके आते हैं इसका ये जो, जो भी रहता है प्ले हेड, और यहाँ पे इस पे क्लिक करते हैं। अभी फिलहाल देखो, अभी फिलहाल ऑडियो कैसी है इस वीडियो की, नॉर्मल, ठीक है।
अच्छा सुनो, वीडियो पसंद आया तो यार वीडियो को लाइक
अब समझ लो यहाँ से मुझे इस आ, मेरी आवाज़ को चेंज करना है, तो यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा, इसको लेके आऊंगा यहाँ पे, यहाँ पे लाने के बाद यहाँ पे कैंची से इसको स्प्लिट कर दूंगा और फिर समझ लो मुझे
वीडियो पसंद आया तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना।
यहाँ तक उस ऑडियो को चेंज करना है, तो यहाँ पे एक बार और कैंची से काट दूंगा। तो अब जो बीच का पार्ट है ना वीडियो का, इसमें मुझे अपनी ऑडियो को चेंज करना है, तो बीच के पार्ट पे डबल क्लिक करना है आपको और उसके बाद यहाँ पे साउंड वाले इफेक्ट पे क्लिक करना है और कैसा इफेक्ट आपको रखना है, मैन वाला रख के प्ले करके दिखाता हूँ।
सुनो,
वीडियो पसंद आया तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना।
मॉन्स्टर जैसा करना है तो मॉन्स्टर पे क्लिक करो और यहाँ पे प्ले करो,
अच्छा सुनो,
वीडियो पसंद आया तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना।
मॉन्स्टर जैसा होगा। मिनियन वाला सबसे प्यारा है भाई, गरीब वाली फीलिंग आती है, रुको बताता हूँ। गरीब वो यूट्यूबर है ना गरीब, उसकी वाली फीलिंग आती है। मिनियन वाले पे क्लिक किया मैंने,
सुनो,
वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना।
वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। देखा, मतलब मैं तो ऐसे बोल के देखा
अच्छा।
वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना।
देखा। तो ये जो इफेक्ट, ये जो फीचर है ये मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगा और ये बाकी video editing software में आपको नहीं मिलता है। तो गाइस, अब बारी है कि मैं आप लोगों को एक छोटी सी वीडियो एडिट करके बताऊं और आप लोगों को दिखाऊं कि आप लोग कैसे इन इफेक्ट्स और फीचर्स को यूज करके अपनी वीडियो को इंटरेस्टिंग बना सकते हो। तो यार सबसे पहले तो आप लोगों को क्या करना है ना, आपको जैसी भी वीडियो एडिट करना है पहले यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है आप लोगों को, और जैसी भी आपको रिजोल्यूशन की वीडियो एडिट करना है वो आस्पेक्ट रेशो आप सिलेक्ट कर लो सिक्सटीन इस टू नाइन, और यहाँ पे रिजोल्यूशन जो भी रखना है टेन एटी में रख लेता हूँ और यहाँ पे थर्टी एफ पी एस कर देता हूँ या ट्वेंटी फाइव एफ पी एस कर देता हूँ और ओके कर देता हूँ। तो ये ऐसा रेक्टेंगल वाली जो स्क्रीन रहती है वो बन जाती है। अगर आपका नहीं है आपके एडिटर में बाय डिफॉल्ट तो आप यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करके उसको सेट कर सकते हो। इतना कर लिया हमने। अब यहाँ पे हम लोग फाइल्स को अपने जो है इंपोर्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं अपने पुरानी गेम प्ले की जो छोटी मोटी सी क्लिप्स है उनको ऐड कर लेता हूँ और एक छोटा सा मोन्टाज बना के दिखाता हूँ आप लोगों को। यहाँ पे मैं तीन वीडियो की फाइल्स को ऐड कर लिया है मैंने और इनमें मुझे एक बैकग्राउंड म्यूजिक भी देना रहेगा तो मैं म्यूजिक को भी ऐड कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने एक एनसीएस की म्यूजिक रखी हुई है उसको भी ऐड कर लेता हूँ। तो इतना ऐड करने के बाद अभी इन सारी क्लिप्स को अपने को टाइमलाइन में ऐड करना है। तो आप डायरेक्ट इनको सीक्वेंस वाइज ऊपर से ऐसा प्लस पे क्लिक करके भी ऐड कर सकते हो, और या फिर ऐसे पकड़ के ड्रैग भी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ऐड कर लेंगे जो जो क्लिप्स हमको चाहिए, यहाँ पे मैंने ऐड कर लिया, ठीक। अब इनमें ये थोड़ा सा स्टार्टिंग में जो भी एक्स्ट्रा है या आपको टाइम पास नहीं चाहिए मोन्टाज में, तो यहाँ पे आप जूम करो इस टाइमलाइन को, यहाँ पे प्लस पे क्लिक करके, और जो भी पार्ट जहाँ से चाहिए आपको वहाँ पे अपना प्ले हेड को रखो। जैसे अभी मेरा प्ले हेड यहाँ पे है, ये वाला प्ले हेड, इसको आप पकड़ के आगे पीछे कर सकते हो, यहाँ पे रखो और इधर क्लिक करके ये वीडियो पे यहाँ पे कैंची पे क्लिक करके इसको ट्रिम कर दो। यहाँ पे पीछे का जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको डिलीट कर दो सिलेक्ट करके, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं हम लोग, यहाँ पे मैंने मार दिया, बस यहाँ तक हो गया। अब यहाँ पे इसका भी आगे का पार्ट जो है वो एक्स्ट्रा है, तो यहाँ पे मैं फिर से कैंची से काट दूंगा और ये जो आगे का एक्स्ट्रा पार्ट है इसको पकड़ के डिलीट कर दूंगा, मतलब क्लिक करके डिलीट कर दूंगा। अब सेम वैसे सेकंड और थर्ड क्लिप के लिए भी मैं वही करूंगा, ठीक है, सेम टू सेम। गाइस वैसे ही मैंने सारी क्लिप्स को यहाँ पे क्रॉप कर दिया और जितना मुझे चाहिए था उतना ही पार्ट रखा है वीडियोस का, ठीक है। तो ये वीडियो कुछ ऐसी दिखाई दे रही है। अब हम लोग क्या करेंगे ना, ये जो वीडियो में जो ये ऑडियो है ऑलरेडी इसको डिलीट कर देंगे और हम लोग बैकग्राउंड म्यूजिक डालेंगे ताकि वीडियो अच्छी दिखे। जब ये मेरे टीममेट की आवाज़ आ रही है, सारी जो भी म्यूजिक वगैरह आ रही है ऑलरेडी, इनको हम डिलीट कर देंगे। तो आपकी वीडियो में अगर ऑडियो है, आपकी वीडियो में ही ऑडियो है जो आपने रिकॉर्ड किया, तो आप लोग उस वीडियो को क्लिक करो, उस क्लिप को क्लिक करो, यहाँ पे राइट क्लिक करो, डी अटैच ऑडियो का ऑप्शन मिल जाएगा, डी अटैच ऑडियो कर दो, उस वीडियो में से ऑडियो जो है वो निकल जाएगी, ठीक है। तो सेम मैं बाकी क्लिप्स के लिए भी कर देता हूँ, डी अटैच ऑडियो और यहाँ पे डी अटैच ऑडियो, ठीक है। तो ये ऑडियो पे क्लिक करके डिलीट क्लिक कर दो, तो सारी ऑडियो जो है वो डिलीट हो जाएगी। अब हमारी जो वीडियो है वो विदाउट म्यूजिक है, ओके। तो अब हम लोग क्या करेंगे ना, सबसे पहले ये वीडियो को थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए मैं ये जो स्टार्टिंग वाली क्लिप है ना, इसका एक और कॉपी बनाता हूँ, ठीक है। तो हम लोग कॉपी करेंगे और यहाँ पे हम लोग इसको पेस्ट कर देंगे, ठीक है। वो क्लिप को, सेम क्लिप को कॉपी पेस्ट किया मैंने यहाँ पे, बट इसको हम लोग स्लो मोशन में दे देंगे, पहली वाली क्लिप को स्लो मोशन में दे देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो पहली क्लिप है इसको क्लिक करेंगे और यहाँ पे स्पीड पे क्लिक करेंगे। स्पीड पे क्लिक करके यहाँ पे आप अपनी इस वीडियो की स्पीड को कम ज़्यादा कर सकते हो, स्लो मोशन में कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं मैन्युअली 0.25 कर देता हूँ, देखो बताता हूँ, यहाँ पे 0.25 कर देता हूँ स्पीड और ओके कर देता हूँ, ठीक है। तो ये हो गया। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अभी स्लो मोशन में दिखाई देगा, ओके कूल, स्लो मोशन में दिखाई दे रहा है और यहाँ पे ये Fast में दिखाई देगा, ओके। और बाकी क्लिप्स को वैसे ही रहने देंगे, तो इनको हम लोग यहाँ पे चिपका देंगे ताकि ओके। अब हम लोग बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड कर देते हैं। मैंने एक म्यूजिक ऐड करके रखी है जो यहाँ पे, तो इसको हम लोग क्लिक करते हैं और यहाँ पे म्यूजिक को नीचे ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो पकड़ के यहाँ कर देते हैं। इसका ऑलरेडी साउंड बहुत ज़्यादा रहेगा म्यूजिक का, तो इस पर डबल क्लिक करेंगे हम लोग और इसका जो वॉल्यूम है इसको हम लोग कम कर देंगे यहाँ से पकड़ के, या फिर इसको मैन्युअली मैं यहाँ पे सेवेंटी कर देता हूँ बैकग्राउंड म्यूजिक की वॉल्यूम और ओके कर देता हूँ, ठीक। यहाँ पे प्ले करके देखते हैं। और ये जो हम हमने इसको क्रॉप किया था इसको थोड़ा सा हम हंड्रेड एंड ट्वेंटी टू कर देते हैं तो दैट वो पूरी स्क्रीन में फिट हो जाए, ओके। तो यहाँ पे हो गया। अब आप देख सकते हो इसका थोड़ा सा अभी कैसा दिख रहा है, अब हम लोग इफेक्ट्स को ऐड करेंगे थोड़ा सा, जो भी हम हमारे यहाँ पे एलिमेंट्स में मैंने जो इफेक्ट्स दिखाया था आप लोगों को यहाँ पे फन में, तो ये जो इफेक्ट्स है इनको ऐड करेंगे हम लोग। तो यहाँ पे जब मैंने किल खत्म किया है ना, यहाँ पे जैसे मैंने यहाँ पे मार दिया, तो यहाँ पे हम लोग इफेक्ट को ऐड करेंगे थोड़ा सा दो तीन फ्रेम पीछे, जैसे हमने उनको मार दिया, ओके, यहाँ पे हमने किल कर दिया, तो यहाँ पे इसको हम लोग पकड़ के इफेक्ट को यहाँ पे ला के रख देंगे, ठीक है, यहाँ पे ला के रख दिया। अभी ऐसा इफेक्ट दिखाई दे रहा है, इसको हम लोग एडजस्ट कर लेंगे। डबल क्लिक करो आप उस इफेक्ट पे, उसके बाद आपको दिखाई देगा फ्रेम्स। आप लोग अपने कीबोर्ड में राइट वाली बटन को क्लिक कर करके फ्रेम्स को एक एक सेकंड आगे बढ़ा सकते हो। अभी आपको इफेक्ट पूरा स्क्रीन के बीच में दिखाई दे रहा है, इनको आप लोग ऐसे सेट कर सकते हो, बड़ा छोटा करो इस इफेक्ट को और अपने कैरेक्टर के ऊपर जो भी आपका ये है आपका प्लेयर उसके ऊपर ला के रख दो, ठीक है। तो यहाँ पे प्ले करके दिखाता हूँ मैं पीछे से थोड़ा, ठीक है, वो ऐसा इफेक्ट आ गया यहाँ पे। अब ऐसे ही आ, मैं और भी इफेक्ट्स को ऐड करता हूँ आगे और फिर उसके बाद आप लोगों को दिखाता हूँ कैसा दिख रहा है। तो गाइस यहाँ पे मैंने बस तीन इफेक्ट ऐड किया है। आगे भी यहाँ पे नेट जहाँ पे ब्लास्ट हो रहा था वहाँ पे मैंने ये वाला इफेक्ट ऐड किया। इसको मैं म्यूट कर देता हूँ एक मिनट के लिए ताकि आप लोगों को इफेक्ट का साउंड सुनाई दे। यहाँ पे मैंने बेसिकली नेट फेंका है और नेट में जहाँ पे ब्लास्ट हो रहा है वहाँ पे मैंने ये वाला एनर्जी वाला इफेक्ट जो है वो डाला है। देखो ऐसा, मतलब नेट फुटने वाला जो इफेक्ट है वो वहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो इतना होने के बाद अब यहाँ पे जो ये जो वीडियो चेंज हो रही है तो यहाँ पे हम लोग कुछ ट्रांजिशन डाल देंगे कि एकदम से वो चेंज हो रही है सीन। तो यहाँ पे हम लोग ट्रांजिशन पे जाएंगे और ट्रांजिशन में यहाँ पे एक मैंने ट्रांजिशन मुझे बहुत पसंद आया था ग्लिच वाला, तो वो मैं देख लेता हूँ कहाँ है ग्लिच करके एक। तो ये वाला जो ट्रांजिशन है ग्लिच मेमोरीज वाला, इसको मैं यहाँ पे पकड़ के ड्रैग करके यहाँ पे रख दूंगा और इस ट्रांजिशन पे क्लिक करके इसको थोड़ा कम टाइम के लिए कर दूंगा मैं, ताकि वो ज़्यादा टाइम तक के ना रहे, ठीक है। अब ये इफेक्ट देखो ट्रांजिशन का, तो ये जो इफेक्ट है वो काफी अच्छा दिख रहा है। अब ये मैं ऑडियो को भी यहाँ पे ऑन कर दूंगा और इस वीडियो को अब मैं डायरेक्ट एक्सपोर्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे क्लिक करके, यहाँ पे एक्सपोर्ट की बटन है, इस पे क्लिक करके मैं सीधे एक्सपोर्ट वीडियो कर लूंगा, या फिर यहाँ पे भी एक्सपोर्ट की बटन है, यहाँ पे क्लिक करके इस वीडियो को एक्सपोर्ट कर देता हूँ और आप लोगों को दिखाता हूँ ये वीडियो कैसी बनी है।
Roll it up, we gon' burn it down.
तो गाइस देखा आप लोगों ने, यहाँ पे मैंने बस तीन जगह पे इफेक्ट्स को ऐड किया और वो वीडियो कितनी इंटरेस्टिंग बन गई। तो कुछ इसी प्रकार से आप लोग सिंपल तरीके से इफेक्ट्स को ऐड कर सकते हो और आप लोग अपने दिमाग से तो अपनी वीडियो को बहुत ज्यादा क्रिएटिव बना सकते हो। और हाँ गाइस, आप लोगों को याद है वीडियो की स्टार्टिंग में मैंने बोला था कि यहाँ पे बहुत सारे रीजन है क्यों मैं फिल्म में वीडियो एडिटर आप लोगों को बोल रहा हूँ यूज करने के लिए। उसका एक रीजन मैंने बोला था जो बहुत बड़ा रीजन है, जो मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा। वो रीजन ये है, आप लोग स्क्रीन पे मेरे देख सकते हो, यहाँ पे इस वीडियो एडिटर का जो प्राइसिंग है वो अगर आप लोग वन ईयर का प्लान ले रहे हो तो आप लोगों को सिर्फ thirty nine point nine five dollar मतलब फोर्टी डॉलर का यहाँ पे मिल जाएगा और यहाँ पे three point three three dollar का ही पर मंथ पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे नाइन्टी नाइन्टी परसेंट जो है यहाँ पे ऑफ है ये टाइम पे, तो आप लोग इसको परचेज कर सकते हो। Three point three three dollar per month मतलब सिर्फ ढाई सौ रुपए के आसपास आएगा पर मंथ। भाई इतना सस्ता कोई video editing software अवेलेबल नहीं है ये टाइम पे मार्केट में, तो आप इसको यूज कर सकते हो और इतने खतरनाक फीचर्स के साथ में। और हाँ, ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको परचेज ही करना पड़ेगा, अगर आप लोगों को परचेस करना है तो आप परचेस कर सकते हो और परचेस करोगे और नहीं परचेस करोगे तो उसमें एक ही चीज का फर्क है कि अगर आप लोग फ्री वाला ट्रायल यूज करोगे तो उसमें सारे फीचर्स आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो फ्री ट्रायल में आपको सारे फीचर्स मिल जाएंगे, unlimited project and export, all basic editing tool, fast video mode और ये 720 और 180p में आप लोग वीडियो बना सकते हो। बट यहाँ पे सिर्फ एक ही बात है कि वाटरमार्क आएगा, ठीक है, बस इतना सा फर्क है। तो यार गाइस ये वीडियो के लिए बस इतना ही। आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी और अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल रहेगी। पसंद आई तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो। ये वीडियो को हम लोग यहीं पे एंड करते हैं। जो भी लिंक्स वगैरह है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां पे आप लोग क्लिक करके अपनी जो भी डाउनलोड वगैरह करना है वो कर सकते हो।